नमस्कार मित्रों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Uttarakhand exam guru में। इससे पहले के वीडियो में हमने आपको बताया था कि हम जल्द ही uksssc का जो पेपर आज संपन्न हुआ है 31 दिसंबर 2023 को, उसके, उसकी आंसर की को लेके आने का प्रयास करेंगे और आंसर की आपके लिए तैयार है। कुछ प्रश्न अत्यंत जटिल थे जिनके लिए कुछ नीतियाँ, पॉलिसीज़ भी गवर्नमेंट की हमें अध्ययन करनी पड़ी। तो प्रयास है कि सही और सटीक आंसर की हम आपको दें। तो इसलिए अगर एक आध प्रश्न आपको गलत लगते हैं तो उन, उन पर कमेंट कीजिए कि ये प्रश्न गलत है और ये भी कमेंट कीजिए कि कट ऑफ इस एग्जाम में क्या जा सकती है। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। जैकी ज्वेने वी क्वेने में ज्वे शब्द का अर्थ क्या है? तो ये कुमाऊनी मुहावरा या लोकोक्ति है, इसका अर्थ होता है ज्वे का मतलब होता है घरवाली या वाइफ। तो ए इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कुमाऊनी भाषा में आण किसे कहते हैं? तो जो पहेलियां होती हैं उनको कुमाऊनी भाषा में आण कहा जाता है। सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आखन है आंसू ऊनी, खुनन है जय के ऊनी, इस लोकोक्ति का सही आंसर क्या है? तो इसका जो सही आंसर है, आत्मीय जनों को सहानुभूति होती है, दूसरों को नहीं होती है। चलिए अगला प्रश्न देखें। निम्नलिखित शब्द युग्मों में से कौन सा शब्द युग्म विलोम नहीं है? पक्ष विपक्ष विलोम है और थोड़ा और बहुत ये भी विलोम है, नम्र धृष्ट ये भी विलोम है, लेकिन आस पास जो है वो विलोम युग्म नहीं है। आस मतलब भरोसा, पास मतलब निकट, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। भतुआ भटा सेमी, तो भट सेमी आपने सुना होगा, ये सभी, अ, दालें हैं, भट सेमी, तो ये वनस्पति में आते हैं। बी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए अगला हम देखें प्रश्न संख्या 6। तो मुहावरे दिए गए हैं इसमें कुछ, इनको मैच करना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आप देखेंगे, न करने योग्य यानी कि अकरणीय, जो करने योग्य नहीं है, तो पहले का तीसरा हो जाएगा। जहां पहुंचा ना जा सके यानी कि अगम्य, ख का पहला हो जाएगा। जिसके पास कुछ ना हो, गौ, गौ का चौथा हो जाएगा अकिंचन। जिसकी गिनती ना की जा सके वो हो जाएगा अगणनीय। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में 3, 1, 4 और 2, इसका बी आंसर हो जाएगा। इसके बाद है संधि, अनु धन एषण, अन्वेषण में कौन सी संधि होगी? तो ई का य, उ का व, अन्वेषण, यण संधि। अगला प्रश्न देखते हैं, आठवां प्रश्न।
देखिए, इसमें सूची एक से सूची दो को सम्मिलित करना है और दिए गए वाक्य में कौन सा चिन्ह आएगा वो नोट करना है। देखिए, इसमें क्या राहुल घर जा रहा जा रहा है, तीसरा आप देखेंगे तो ये प्रश्नवाचक है। गौ का पहला, तो गौ का पहला ऑप्शन जो है केवल डी में है, इससे ही आपका आंसर जो है सही हो जाता है अगर किसने विस्तार से नहीं भी पढ़ा है। अगला है, कुछ कुमाऊनी शब्द है। छिटाण का अर्थ है बूंदाबांदी हो, हो, होने की स्थिति, यानी कि जब बूंदाबांदी होती है तो उसे कहते हैं छिटाण, ये सही है। बर्ख यानी कि वृष्टि, झड़ यानी कि कई दिनों तक लगातार जब बारिश होती है तो पहाड़ों में इसे झड़ कहा जाता है। छिटाण का अर्थ है अतिवृष्टि, अतिवृष्टि छिटाण को नहीं कहा जाता है, ये इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, जौनसार में स्थानीय ज्योतिष की भाषा जिस पुस्तक में लिखी गई है उसे कहते हैं, तो पात्रा है। निम्नलिखित में से सर्वनाम का भेद नहीं है, पुरुषवाचक, अतिवादी, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक। तो अतिवादी जो है सर्वनाम का भेद नहीं होता है, सिंपल सा प्रश्न है। अगला है प्रश्न संख्या बाईसवां, आई थिंक ये गढ़वाली लोकोक्ति है। पराई वस्तु के दिखावे में कष्ट होने की स्थिति को कौन सी लोकोक्ति प्रकट करती है? तो इसका सही उत्तर होगा बिराण सोनाक सुनान नाक दुखौण। बिराण मतलब पराया। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जो है वो रिलेटेड है, इसको मैच मेकिंग करना है। तो समसामयिकी घटनाओं से संबंधित जो प्रकाशी प्रकाशित लेख होता है उसे कहते हैं आलेख। पहले का तीसरा हो जाएगा और दूसरा ख है, इसका है किसी विशिष्ट समाचार पत्र पर विशेष विचारात्मक टिप्पणी जो होती है वो संपादकीय होती है। इसके अलावा व्यवहारिक बातों एवं घटनाओं की मनोरंजक प्रस्तुति जो होती है वो फीचर होती है, चार हो जाएगा। किसी लंबी सामग्री को निर्धारित समय पर क्रमशः प्रसारित करना तो धारावाहिक होता है, कई एपिसोड्स आते हैं उसके, तो एक हो जाएगा। तो तीन दो चार एक ये ऑप्शन जो होगा पहला इसका आंसर होगा। चलिए अगला, रेडियो की भाषा का स्वरूप होता है, यानी कि रेडियो में जो भाषा होती है वो उसका स्वरूप क्या होता है, तो हम सुन सकते हैं तो श्रव्य रूप हुआ, सभी जानते हैं। और कुछ प्रश्न ऐसे हैं जिनमें केवल आइडिया आपको लगाना है, थोड़ा सी सोचने का समय ज़्यादा लग रहा है इसमें, इसलिए प्रश्न ठीक है लेकिन समय बहुत कम है, उस हिसाब से काफ़ी टफ पेपर इसे कहेंगे आज तक के यूके ट्रिपल एस सी के इतिहास में। चलिए अगला प्रश्न है, गढ़वाली शब्द उडवार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा तथ्य जो है उपयुक्त है?
तो मेरे ख्याल से इसका जो आंसर होना चाहिए तीन होना चाहिए। किसी इसमें अनाज उधार मांगकर उसके बदले अनाज दिया जाता है, तो अनाज का उधार होगा, ये उडवार होगा। तो किसी को लगता है इसका आंसर कुछ और है तो आप कमेंट जरूर करें। सोलहवां प्रश्न है, झिक्कल कामची उडाली उडाइली है, तो यह है उत्तराखंड की भाषाओं का व्यवहारिक शब्दकोश, डी इसका आंसर है। सत्रहवां प्रश्न है, ये कई बार पूछा गया है, अंतस्थ व्यंजन बताइए, और तो इसमें सही युग्म छांटना है। तो अंतस्थ व्यंजन जो होते हैं य र ल व, ये अंतस्थ व्यंजन है, इसका ए आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, हिंदी वाले पोर्शन में कुमाऊनी के शब्दों और गढ़वाली के शब्दों से रिलेटेड प्रश्न भी पूछे गए हैं। तो देवनागरी के अतिरिक्त हिंदी भाषा लिखी जाती है, डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है। तो दावत जो है वो आगत शब्द है, यानी कि चार इसका आंसर हो जाएगा। इसके अलावा थैला जो है, थैला जो है देशज शब्द है, तीन इसका आंसर हो जाएगा। पंकज जो है योगरूढ़ शब्द है, दो, और तहसीलदार संकर शब्द है, तो चार तीन दो एक, ऑप्शन एक सही हो जाएगा। चलिए, हे खग मृग हे मधुकर श्रेणी, तुम देखी सीता मृगनयनी। तो सीता मृग के समान नयन वाली है, तो मानवीकरण अलंकार भी कह सकते हैं वैसे। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए मानवीकरण अलंकार होना चाहिए। अगर कोई हिंदी के विशेषज्ञ जुड़े हैं तो आप कमेंट करें क्या इसका आंसर हो सकता है। चलिए हम पहुंच चुके हैं प्रश्न संख्या बीस तक। अब प्रश्न संख्या इक्कीस का नंबर है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इक्कीस, सितंबर 2023 में नई दिल्ली में आयोजित जी ट्वेंटी के अठारहवें शिखर सम्मेलन में किस या देशों के परिसंघ को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बनाया गया था? तो इसमें जो है अफ्रीकी यूनियन को जी ट्वेंटी का स्थायी सदस्य बनाया गया था। अच्छा प्रश्न है करंट अफेयर का। अगला है, निम्न में से कौन मुख्य मेमोरी का प्रकार नहीं है? ये प्रश्न जो है आपका कंप्यूटर ज्ञान का है। तो मैग्नेटिक डिस्क जो है वो सेकेंडरी मेमोरी होती है, डी इसका आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा मुद्दा जो है 1996 में सिंगापुर में आयोजित वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यूटीओ के प्रथम मंत्री स्तरीय सम्मेलन में उठाए गए सिंगापुर मुद्दे में नहीं था? तो विनियोग यानी कि इन्वेस्टमेंट, कंपटीशन पॉलिसी, प्रतिस्पर्धा नीति और सरकारी खरीद, गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट इसमें सम्मिलित था, लेकिन पर्यावरण और सतत विकास के मुद्दे पर इसमें सम्मिलित नहीं थे। तो ये तेईस तक के प्रश्न थे। अब चौबीसवां प्रश्न हम देखते हैं। चौबीसवां प्रश्न जो था वो कुछ इस प्रकार था। सूची एक से सूची दो को मिलान करना है। तो इसमें आप देखेंगे गोपाल कृष्ण दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी जो है डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी से संबंधित हैं तीन। Gopal Krishna Gokhale Bombay association the Maratha, Bal Gangadhar Tilak दो, लाला लाजपत राय द पीपुल. तो तीन चार दो एक जो है इसका आंसर है डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, काफ़ी अच्छे प्रश्न इस बार जो है कि जिसने एनसीईआरटी से डिटेल में पढ़ा होगा यू वो इसको सॉल्व करेगा, क्योंकि रटने वाले लोग इस इस ऐसे प्रश्नों को हल नहीं कर सकते, क्योंकि ये समझने वाली चीज़ें हैं। अर्थव्यवस्था के प्रश्न अच्छे आए हैं। तो प्रश्न है, कथन एक, विदेशी निवेश के अंतर्गत प्रत्यक्ष विदेशी निवेश तथा विदेशी संस्थागत निवेश को शामिल किया जाता है। पहला जो है तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट में एफडीआई और जो विदेशी संस्थागत निवेश है दोनों को सम्मिलित किया जाता है। विदेशी निवेश में केवल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश को सम्मिलित किया जाता है, ये ऑप्शन गलत है, क्योंकि विदेशी निवेश में एफडीआई के अलावा एफपीआई को भी सम्मिलित किया जाता है। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, तो ये दोनों सम्मिलित होते हैं, तो ये गलत हो जाएगा, केवल एक सही होगा। इस प्रश्न में भी आप देखेंगे तो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट दिया गया है, तो इससे आप कंफर्म कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी का उच्चारण कभी-कभी समझ में नहीं आता है, तो इंग्लिश वाले पोर्शन को आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है छब्बीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सुमेलित नहीं है? तो सैलिनोमीटर लवणता मापक, थर्मोमीटर मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर ताप मापक, बैरोमीटर से वायु दाब नापा जाता है, काफ़ी पुराना प्रश्न है। क्लाइनोमीटर ऊंचाई मापक, तो सी इसका आंसर हो जाएगा, ये सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न जो है फिर से अर्थव्यवस्था का, भारत की विनिवेश नीति का उद्देश्य केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों यानी कि सेंट्रल पब्लिक सेक्टर्स अंडरटेकिंग जो है सेंट्रल पीएसयू जो हैं एवं वित्तीय संस्थानों की न्यूनतम उपस्थिति तथा निजी क्षेत्र के लिए निवेश का दायरा बढ़ाना है। ये ऑप्शन सही है। विनिवेश का अर्थ होता है जब गवर्नमेंट सरकारी हिस्सेदारी को बेचती है या सरकारी सार्वजनिक जो कंपनियाँ होती हैं उनके शेयर्स को बेचती है तो उसे विनिवेश कहा जाता है। भारत की विनिवेश नीति का उद्देश्य विनिवेश से प्राप्त धनराशि को जुटाकर उसे सामाजिक क्षेत्र एवं विकास संबंधित कार्यक्रमों में लगाना है। तो जो डिसइन्वेस्टमेंट से पैसा आएगा, विनिवेश से पैसा आएगा, उसको जन कल्याणकारी कार्यों में लगाया जाएगा। तो ये भी सही है, दोनों कथन सही हैं, डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अट्ठाईसवां, एम एस वर्ड में एक बार में पूरे शब्दों को डिलीट करने के लिए कौन सी कुंजियाँ प्रयोग की जाती हैं? तो कंट्रोल पूरे शब्दों को यानी कि एक बार में पूरा शब्द मिट जाए तो कंट्रोल के साथ बैक स्पेस दबाइए या कंट्रोल के साथ डिलीट दबाइए, दोनों में आपको पूरे शब्द मिटते हुए दिखेंगे। तो दोनों जो है आंसर सही होंगे, ए और बी। चाहे तो आप ट्राई भी कर सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, ये भी अर्थव्यवस्था का प्रश्न है। अर्थव्यवस्था का प्रश्न यह है कि राजकोषीय नीति में सरकारी राजस्व संग्रहण तथा व्यय का प्रयोग अर्थव्यवस्था को प्रभावित करने के लिए किया जाता है। प्रश्न संख्या उनतीस है। देखिए राजस्व नीति जो होती है वो सरकार तय करती है, केंद्र सरकार तय करती है, जिसमें कर और आय उसके बारे में जो चर्चा चर्चा की जाती है। लेकिन मौद्रिक नीति जो होती है, अब आय व्यय, पूंजीगत व्यय, ये सब सेंट्रल गवर्नमेंट तय करती है, सरकार तय करती है। और आय व्यय तथा पूंजीगत व्यय दोनों मौद्रिक नीति की वस्तु हैं। देखिए मौद्रिक नीति में क्या होता है, आय व्यय को सम्मिलित नहीं किया जाता। आय जो होती है वो राजस्व नीति का हिस्सा होती है और मौद्रिक नीति जो होती है वो आरबीआई तय करती है। तो ये आय व्यय और पूंजीगत व्यय जो है मौद्रिक नीति की विषय वस्तु नहीं है, केवल एक सही होगा। उत्तर भारत के अधिकांश भाग को अपने अधीन कर किसने शिलादित्य की पदवी को धारण किया था? तो हर्षवर्धन, हर्ष ने शिलादित्य की पदवी को धारण किया था। अगला जो प्रश्न है वो मैच मेकिंग है। आर्टिकल्स हैं संविधान के, काफ़ी बारीक प्रश्न पूछे गए हैं इस बार ग्रुप सी में। तो वार्षिक वित्तीय प्रतिवेदन किसी ने हल्का भी पढ़ा है तो कुछ ऑप्शन आप ऐसे मिला सकते हैं, जैसे पहले का आंसर तीसरा है तो पहले का आंसर तीसरा केवल एक ऑप्शन में है, तो सी आंसर सीधे सही सीधे सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न जो है, इजराइल आजकल सुर्खियों में सुर्खियों में भी है, तो निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश इजराइल के साथ सीमा जो है साझा नहीं करता है? सीरिया, जॉर्डन, लेबनान, ईरान। कि ईरान जो है भारत के नज़दीक है, ये तो शेयर नहीं करता है। इसके अलावा मिस्र जो है ये भी सीमा साझा करता है इसराइल के साथ, तो यहाँ पर डी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उस साइबर हमले की पहचान करें जिसमें हमलावर सिस्टम पर हावी होने का प्रयास करते हैं और किसी वेबसाइट या नेटवर्क संसाधन पर अत्यधिक अनुरोध भरकर कुछ वैध या सभी वैध अनुरोधों को पूरा होने से रोकते हैं, तो इसे कहा जाता है डिनाइल ऑफ सर्विस। बी। अगला, भारत के उड़ीसा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 जर्मनी ने किस देश को हराकर जीता था? तो जर्मनी ने बेल्जियम को हराया था। भारतीय रिजर्व बैंक जब रिवर्स रेपो रेट बढ़ाता है तो परिणाम क्या होगा? देखिए, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट बढ़ाना जो है मौद्रिक नीति का हिस्सा है। रिवर्स रेपो रेट का मतलब बैंक जिस दर पर बैंकों को आरबीआई ब्याज देता है उसे रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। अगर रिवर्स रेपो रेट ज़्यादा होगा तो बैंक क्या है, अपनी मुद्रा को आरबीआई के पास जमा करेंगे और मार्केट में मुद्रा की कमी आएगी, यानी कि मुद्रा कम होगी तो लिक्विडिटी कम हो जाएगी, तरलता कम हो जाएगी, मांग में कमी हो जाएगी। तो तरलता बढ़ती तो नहीं है, मुद्रा अगर बैंक में जमा होती है तो तरलता जो है वो घट जाएगी, तरलता घट जाएगी तो मांग में कमी आएगी और मुद्रास्फीति कम होगी, यानी कि इसका आंसर जो हो जाएगा बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वाद में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय देते हुए कहा था कि संसद मौलिक अधिकारों को नहीं छीन सकती क्योंकि वे पवित्र प्रकृति के हैं, सैक्रोसैंक्ट इन द नेचर. तो ये कहा गया था चंपकम दोराई राजन वाद 1951 में। तो काफ़ी डीप अब पॉलिटी के क्वेश्चंस भी आने लग गए हैं अब ग्रुप सी में, तो इतना टिपिकल इनको नहीं होना चाहिए था। चलिए, ज़्यादा टिपिकल क्वेश्चन होंगे तो आप बना नहीं पाएंगे और कट ऑफ जो है कम जाएगी। जो अच्छे से पेपर देते हैं उनको इसका लाभ मिलेगा। अगला प्रश्न है, सूची एक से सूची दो में दर्रों को मैच करना है। तो इसमें आप देखिए, पहला उत्तराखंड देखेंगे आप सीधे, बी का ऑप्शन जो है तीसरा है, और हिमाचल में रोहतांग पास, नाथुला दर्रा सिक्किम में, अरुणाचल में दिहांग। तो दो तीन चार एक डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला अगला है सूची एक से सूची दो को सम्मिलित करना, काफ़ी अच्छा प्रश्न है भी। तो इसमें देखिए आप, बजट जो है इसको वार्षिक वित्तीय विवरण विवरण भी कहा जाता है, एक का तीसरा, और नाबार्ड जो है S H G bank linkage programme, यानी कि self help group linkage programme, स्वयं सहायता समूहों को लिंक करके उससे संबंधित प्रोग्राम भी नाबार्ड चलाता है। फेमा जो है आर्थिक सुधारों से संबंधित है एक, और सीपीआई जो है आपका मुद्रास्फीति से संबंधित है।
तो दो, तीन चार एक दो इसका आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, दक्षिण भारत का मैनचेस्टर जो है कोयम्बटूर को कहा जाता है, ए सही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखें। मेक इन इंडिया पहल जो है चार स्तंभों पर आधारित है, तो चार स्तंभ कौन कौन से हैं? नई प्रक्रियाएं, बुनियादी ढांचे, नई सोच, नई गंतव्य। इसमें आप इंग्लिश का अगर ट्रांसलेट देखेंगे तो न्यू प्रोसेसेज और न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर, न्यू माइंडसेट, लेकिन यहाँ पर न्यू डेस्टिनेशन की जगह न्यू सेक्टर होगा, यानी कि नए क्षेत्र। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न काफ़ी अच्छा प्रश्न है, उत्तराखंड पंचायती राज एक्ट के बारे में, पंचायती राज के संबंधित है उत्तराखंड में। देखिए सबसे पहला ऑप्शन है, उत्तराखंड के पंचायती राज संस्थाओं के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? उत्तराखंड का अपना पंचायती राज अधिनियम नहीं है, तो ये प्रश्न, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, क्योंकि उत्तराखंड का पंचायती राज अधिनियम जो है 2016 में बना है, आप जानते हैं। एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हैं, सभी जानते हैं 50% सीटें जो है यहाँ पर महिलाओं के लिए आरक्षित हैं, तो ये भी गलत हो जाएगा। तो खंड विकास परिषद या विकास खंड जिसे कहा जाता है का गठन मध्यवर्ती स्तर पर किया जाता है। देखिए उत्तराखंड में जो पंचायती राज का गठन है वो सबसे नीचे ग्राम पंचायत ग्राम स्तर पर, उसके ऊपर मध्यवर्ती स्तर पर क्षेत्र पंचायत या खंड विकास परिषद जिसको कह रहे हैं, या उसके ऊपर जिला पंचायत। तो मध्यवर्ती स्तर जो हो गया वो आपका खंड विकास परिषद हो गया, ब्लॉक डेवलपमेंट काउंसिल। और खंड विकास अधिकारी खंड विकास परिषद या या क्षेत्र पंचायत के सचिव के रूप में कार्य करता है, तो ये सही है। बीडीओ जिसे कहते हैं ये खंड विकास अधिकारी होते हैं और ये क्षेत्र पंचायत के सचिव के रूप में कार्य करते हैं, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना। तो योजनाओं से काफ़ी अच्छे प्रश्न आए हैं और हमने भी योजनाओं को पढ़ाने के लिए अलग से प्लेलिस्ट बनाई है, आप जाके देख सकते हैं प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में। तो पहला ऑप्शन जो है दीन कथन जो है दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना जो है D D U G K Y बाजार प्रेरित रोजगार से जुड़ा हुआ कार्यक्रम जो है ग्रामीण युवाओं के कौशल प्रदायक कार्यक्रम है। बिल्कुल दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना ये जो है युवाओं को रोजगार दिलाता है। यह ग्रामीण निर्धन परिवार के 15 से 35 युवाओं वर्ष के युवाओं पर केंद्रित है। देखिए ये गलत है क्योंकि ये जो है 15 से 25 नहीं 15 से 35 वर्ष के युवाओं पर केंद्रित है। और उसके अलावा कथन तीन है कि अभ्यर्थियों के पूर्ण सामाजिक समावेशन को सुनिश्चित किया जाता है, सोशल इंक्लूजन का सम्मिल को सम, को सुनिश्चित किया जाता है, तो ये भी सही होगा। तो पहला और तीसरा ऑप्शन जो है वो सही होगा।
उनकी आय बढ़ा के उनको समाज की मुख्य धारा में लाने का प्रयास किया जाता है। चलिए अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा इंटरनेट प्रोटोकॉल आईपी का वैध संस्करण नहीं है? तो आईपी फोर, आईपीवी सिक्स ये वैलिड संस्करण है, आईपीवी ग्यारह जो है ये वैलिड संस्करण नहीं है। सी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? देखिए चावल को ब्रीही कहा गया है, उड़द को मांस कहा गया है, जौ को यव कहा गया है, काफ़ी पुराना प्रश्न। गेहूं को गोमत नहीं कहा गया, गोधूम कहा गया है, डी आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है पैंतालीसवां, करंट अफेयर क्या है? दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे देश का सबसे लंबा संकेतक मुक्त एक्सप्रेसवे है। संकेतक मुक्त यानी कि सिग्नल फ्री। तो मैंने इसको नेट में सर्च किया, संकेतक फ्री वाला मुझे ऑप्शन कहीं पर दिखा नहीं, तो मैं इसको फिलहाल गलत मान रहा हूँ। अगर आपको दिखा तो आप कमेंट करें। और दूसरा कथन जो है, ये एक्सप्रेसवे पांच राज्यों हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र से होकर गुजरता है। तो ये तो सही है। देखिए पांच, अगर आप कहें छह राज्य हैं तो छठा जो है वो दिल्ली है और दिल्ली जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है, इसलिए यहाँ पांच राज्यों वाला ऑप्शन सही होगा। तो कथन दो केवल सही होगा मेरे हिसाब से। आप कमेंट करें आपको कौन सा प्रश्न आंसर जो है इसका सही लगता है, क्योंकि अगर केंद्र शासित प्रदेश को मिलाएं तो वो राज्यों की श्रेणी में नहीं आएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी कमेटी को कर सुधार के लिए बनाया गया था? तो चेलैया कमेटी जो है कर सुधार के लिए बनाई गई थी। अगला प्रश्न सैंतालीसवां, सूची एक जो है सूची दो से सुमेलित करनी है। तो इसमें देखिए आप भारत परिषद अधिनियम, इसमें विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया का शुभारंभ किया गया था, एक का तीसरा हो जाएगा। भारत परिषद अधिनियम आप देखेंगे मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन पद्धति यूज की गई थी, तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व दिया गया था, तो इसका दो हो जाएगा। भारत शासन अधिनियम में द्विसदनीय व्यवस्था की गई थी, चार हो जाएगा। भारत शासन अधिनियम में आपका प्रांतों में द्वैध शासन की समाप्ति की गई थी, तीन दो चार एक, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। वैसे भी आप देखेंगे तो बी जो है सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व वाला प्रश्न केवल एक ही ऑप्शन में है, तो यहाँ से भी आप इसको बना सकते हैं। चलिए अब है फॉरेन इन्वेस्टमेंट के बारे में, ये जो है इकोनॉमी का प्रश्न फिर से आ गया। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? विदेशी पूंजी निवेश स्तर को बढ़ाने में सहायक है, यानी कि फॉरेन कैपिटल जो है वो निवेश स्तर को बढ़ाने में सहायक है, तो ये बिल्कुल सही है। विदेशी पूंजी जो है तकनीकी ज्ञान का विस्तार करने में सहायक है, तो दोनों सही हो जाएंगे, क्योंकि अगर पैसा लगाएंगे तो नई टेक्नोलॉजी भी आएगी।
अगला प्रश्न, मत विलास प्रहसन नामक कृति के लेखक जो हैं वो हैं महेंद्र वर्मन प्रथम। थोक मूल्य सूचकांक में सम्मिलित वस्तुएं जो है छः सौ सत्तानबे। काफ़ी डिफरेंट टाइप का पेपर है, आप भी कमेंट करें कि पेपर का लेवल इस बार किस प्रकार था और आपको कैसा लगा। उत्तराखंड के निम्नलिखित लोक आभूषणों में कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखिए हिरौदा, ये तो मैंने नाम सुना नहीं, लेकिन इसका आंसर हम निकालेंगे। मुनड़े कान में पहने जाते हैं, बिल्कुल सही है। चरई जो है गले में पहना जाता है, तो ये गलत हो जाएगा। पौंची जो है कलाई में पहनी जाती है। दो और चार तो बिल्कुल सही है, तो दो और चार वाला ऑप्शन केवल एक है, तो डी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। देखिए इसमें किताबों में अलग अलग डेट्स आपको मिल सकती हैं इन प्रश्नों की, इस प्रश्न की। तो मेरे हिसाब से इसका सही आंसर जो होगा एक का चौथा, क्योंकि स्वरोजगार योजना जो है कोविड के टाइम पर लाई गई थी, तो बानवे का जो है बी आंसर होगा, एक का चौथा। और बी का पहला मुख्यमंत्री स्व स्वरोजगार योजना, मिशन गौरा शक्ति योजना सितंबर 21 और मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना अप्रैल 2021। घी संक्रांति पर्व का अन्य स्थानीय नाम जो है ओल गिया भी इसको कहते हैं, परीक्षावाणी का प्रश्न है। चलिए अगला जो है बढ़िया प्रश्न है, इसमें चौफुला लोक नृत्य है। दूसरा बारहमासा, बारहमासा लोकगीत है। और देवस्थल आपने सुना होगा, यहाँ पर दूरबीन लगाई गई, गई है। तो तीसरा देवगुरु, ये पहला दो चार एक तीन, तो दो चार एक तीन वाला ऑप्शन जो है सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे। स्वतंत्रता संग्राम में उत्तराखंड संदर्भ में निम्नांकित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो देखिए 1870 में डिबेटिंग क्लब की स्थापना अल्मोड़ा में हुई थी, देहरादून में नहीं हुई थी। डेकरास परीक्षावाणी से संबंधित प्रश्न है, ये परीक्षावाणी में दिया गया है। डेकरास जो होते हैं देवी और देवताओं के क्ले मॉडल यानी कि मृदा नमूना, ये इसका आंसर है बी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जो है 57, नीचे सूची एक में उत्तराखंड के मेलों के नाम दिए गए हैं और सूची दो में वह अवसर या तिथि जिस पर मनाए जाते हैं शुरू किए गए हैं, तो इनको हमको मिलान करना है। तो देवी धुरा का मेला जो है आपका रक्षाबंधन के समय पर मिलाया जाता है। पाषाण युद्ध का प्रचलन यहाँ पर पहले था। उत्तरायणी मेला मकर संक्रांति के समय पर होता है, आपको पता है। और गौचर मेला 14 नवंबर आरबी बनाड़ द्वारा शुरू किया गया था। तो इसका बी सी ए आंसर हो जाएगा, पहले का बी, दूसरे का सी, तीसरे का ए, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो ऑप्शन है ये उत्तराखंड के प्रमुख मंदिर हैं और उनसे संबंधित स्थान है। हाटकालिका मंदिर गंगोलीहाट पिथौरागढ़ जनपद में पड़ता है। बाराही देवीधुरा चंपावत, सुरकुंडा देवी धनौल्टी के पास है। दो तीन चार छिन्नमस्ता जो है कालीमठ में है। दो तीन चार एक, तो ये ऑप्शन ए सही होगा। और आपने प्रश्न मिला के अपने जो मार्क्स हैं वो भी बताएँ ताकि हम कट ऑफ जो है बता सकें। तो खतलिंग रुद्र देवी जो यात्रा है इसमें पांचवा धाम यात्रा की संज्ञा दी गई है। चलिए साठवां प्रश्न देखें। फासना शिखर शैली मंदिर किससे संबंधित है? काफ़ी टिपिकल प्रश्न है। तो सूर्य मंदिर पलेठी टिहरी गढ़वाल इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, तो इसमें देखिए आप, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का मुख्यालय कालागढ़। तो कालागढ़ में तो मुख्यालय नहीं है, लेकिन मायावती आश्रम जो है चंपावत के लोहाघाट में है, चंपावत मुख मेन चंपावत में नहीं है, तो इसको हम गलत मान सकते हैं। चैती मेला काशीपुर और झंडा मेला देहरादून, तो इस हिसाब से तीसरा और चौथा ऑप्शन सही होना चाहिए। देवदार के वृक्ष का वानस्पतिक नाम सिड्रस देवदारा। चलिए वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, ये अच्छा प्रश्न है, तो इनमें मिलान करना है। अल्मोड़ा की बाल मिठाई और ट्वीड़, बागेश्वर का मडुए का बिस्कुट, ताम्र शिल्प मडुए का बिस्कुट हरिद्वार में गुड़ और शहद, नैनीताल का ताम्र शिल्प और सॉरी एपण क्राफ्ट और कैंडल मेकिंग क्राफ्ट, तीन एक चार दो, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, आप अपने प्रश्न मिलाते रहिए और लास्ट में कमेंट में ये बताएँ कि आपके नंबर कितने बन रहे हैं। हम कट ऑफ निकालने का प्रयास करेंगे, कितनी कट ऑफ इसकी जा सकती है। जूला नापने की इकाई है, ये भूमि नापने की इकाई है। ककोड़ा खाल किस आंदोलन से जुड़ा है? बेगार आंदोलन से जुड़ा हुआ है ककोड़ा खाल। डी इसका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ें, टिहरी राजवंश के बारे में अब काफ़ी प्रश्न आने लगे हैं, चाहे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग लें हम, चाहे यूके ट्रिपल एस सी लें। तो प्रताप शाह अंग्रेजी शासन शिक्षा का प्रावधान किया किया था इन्होंने। सिक्सटी सेवन क्वेश्चन का आंसर जो है मेरे ख्याल से दोनों सही होने चाहिए, लेकिन मैं कंफर्म नहीं हूँ। आप भी कमेंट करें कि क्या इसका सही आंसर हो सकता है।
अब ये है देखिए पॉलिसी, उत्तराखंड की जो पॉलिसीज़ हैं उनसे भी प्रश्न आने लगे हैं, तो काफ़ी बारीक प्रश्न इनको हम कहेंगे। तो पहला जो कथन है कि उत्तराखंड एमएसएमई पॉलिसी 2015 में प्रदेश को पाँच श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, तो उत्तराखंड को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। आप चाहें तो उत्तराखंड की एमएसएमई पॉलिसी 2015 देख सकते हैं। बाकी इसमें जो है इस नीति के अंतर्गत उत्पादन इकाइयों को उत्पादन प्रारंभ करने की तिथि से अधिकतम 15 वर्ष तथा 31 मार्च 2030 न होके 2025 होगा तक जो भी हो पहले नीति में प्रदत्त वित्तीय प्रोत्साहनों का लाभ अनुमन्य होगा। तो ये दोनों ही गलत होंगे, डी इसका आंसर होगा। अगला प्रश्न है, सही प्रश्न आया है, सरुल सर्रो हारुल छोपती लंगवीर ये लोक नृत्य है। उत्तराखंड के किस जिले में ट्यूलिप गार्डन विकसित किया गया है? तो पिथौरागढ़ में। अगला, हाँ, क्रॉपिंग पैटर्न से रिलेटेड है उत्तराखंड के 2020 बीस इक्कीस में उत्तराखंड के क्रॉपिंग पैटर्न के अनुसार निम्न फसलों को कुल बोए गए क्षेत्रफल के बढ़ते हुए क्रम में करना है। तो यहाँ पर थोड़ा सी क्रम मिलाने में जल्दीबाजी ना हो और बढ़ता हुआ क्रम हो। सबसे बढ़ते हुए क्रम में आप देखेंगे यहाँ पर गेहूँ सबसे ज़्यादा उगाया जाता है, उसके बाद उससे कम धान यानी कि बी, इस प्रकार से। तो ए बी जहाँ पर पहले होंगे आप इस ऑप्शन को वैसे भी सही कर सकते हैं, ये वाला। उसके बाद जो होता है गन्ने का होता है डी, और सबसे कम इनमें दिए गए में C D B A answer जिसका होगा यानी कि इकहत्तरवें का बी आंसर हो जाएगा। कुमाऊं में किसी व्यक्ति को असाधारण बहादुरी के लिए दान दी गई भूमि को क्या कहा जाता था? तो उसमें रौत कहते थे, जो बहादुरी के लिए दी जाने वाली जमीन थी। अगला प्रश्न है, कौन सा युग्म सही नहीं है? कटारमल सूर्य मंदिर कोसी अल्मोड़ा बिल्कुल सही है। भरत गुफा जो है ये चमोली में है और चिताई मंदिर अल्मोड़ा में है, बिल्कुल सही है। इसके अलावा थल केदार जो है ये पिथौरागढ़ में है। तो बी और डी जो है ये सही नहीं है, डी इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखें प्रश्न संख्या 674, नवंबर 2022 के उत्तराखंड निर्यात के आंकड़ों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा मद उत्तराखंड के लिए सबसे बड़ा निर्यात मद है? तो सब्जी उत्पाद, लकड़ी और लकड़ी के उत्पाद, रासायनिक उत्पाद, प्लास्टिक और रबर। तो रासायनिक उत्पाद होना चाहिए क्योंकि दवाओं का निर्यात भी उत्तराखंड से अच्छा खासा होता है। और फार्मा उत्पाद सबसे ज़्यादा होते हैं, तो सी इसका आंसर होना चाहिए। अगला जो है सेवेंटी फाइव, इसमें मन, आ, मंदिर है और उनकी लोकेशन है। अगर आपको ज़्यादा नहीं भी आते तो रघुनाथ मंदिर जो है, रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग में है। काफ़ी जुड़े हुए प्रसंग हैं इस मंदिर से और कई बार पूछा गया है। तो बी में ऑप्शन चार है और चार वाला ऑप्शन बी का केवल सी है, तो सी आंसर हो जाएगा इसका। पंचबद्री में देखिए जो बद्री आते हैं, बद्रीनाथ, श्री बद्रीनाथ आता है, आदि बद्री भी आता है, वृद्ध बद्री भी आता है, योग ध्यान बद्री आता है, केवल ध्यान नहीं योग ध्यान मिला के है, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। B is a right answer. अगला प्रश्न काफ़ी जटिल प्रश्न दिया है, एकदम मिला के समय लगने वाला प्रश्न है, लेकिन आप कर लेंगे इसको, थोड़ा सी वहाँ पर हड़बड़ाहट ना हो तो। मालूशाही जो है वो राजूला और मालूशाही की प्रेम कथा है, तो डी पहले का डी। हुड़की बोल जो है जब कृषि होती है, कृषि के समय हुड़का बजा के गायन होता है, सी। पावणे या भड़ों जो है वीर रस पर आधारित है, डी सी बी। अब बचा ए, जो लोक मान्यताओं पर आधारित लोक गाते हैं उन्हें जागर कहते हैं, तो डी सी बी ए, ये ऑप्शन ए में आएगा, तो ए आंसर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें। अब इसके लिए मैं थोड़ा सी आपको मैप में दिखाऊंगा इसकी लोकेशन। यदि कोई उत्तर से दक्षिण की ओर जाता है तो उत्तराखंड में कोसी नदी के तट पर स्थित स्थानों का क्रम क्या होगा? तो इसका आंसर मैं आपको बताने से पहले थोड़ा सी मैप दिखाता हूँ उत्तराखंड का। देखिए ये उत्तराखंड का मैप है और उत्तराखंड के मैप में ये है आपका बागेश्वर, ये है आपका नीचे अल्मोड़ा और इसके बाद नीचे आपका नैनीताल। तो कोसी नदी का पूछ रहा है, कोसी नदी कौसानी के पास से निकलती है, फिर सोमेश्वर बहती है, सोमेश्वर अल्मोड़ा में आता है, सोमेश्वर, सोमेश्वर के बाद जो है फिर अल्मोड़ा पहुंचती है, अल्मोड़ा मुख्यालय पे। अल्मोड़ा से होते हुए किनारे किनारे गर्म पानी खैरना से होते हुए ये बेताल घाट पे मिल जाती है। तो ये क्रम है इसका, इस प्रकार से इसका बहाव होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा सोमेश्वर, फिर अल्मोड़ा, फिर खैरना, गर्म पानी के निकट से ये बेताल घाट में प्रवेश करती है, वहां से रामनगर को निकल जाती है। चलिए बी इसका आंसर हो जाएगा। जिस प्रकार चैस चौसवाणी भोज्य पदार्थ गढ़वाल से संबंधित है, उसी प्रकार निम्न में से कौन सा भोज्य पदार्थ कुमाऊं से संबंधित है? तो गैथवाणी होगा, गैस से बनने वाला ये भोज्य पदार्थ है।
अगला प्रश्न है, ये प्रश्न अच्छा है। देखिए, उत्तराखंड के जो संस्थान है उनसे जुड़ा हुआ प्रश्न है। उत्तराखंड न्यायिक एवं विधि अकादमी आप जानते हैं भवाली में है, चार ऑप्शन। डॉक्टर बर्थवाल हिंदी अकादमी जो है ये देहरादून में है एक, और राजीव गांधी साहसिक खेल अकादमी जो है ये टिहरी में है, और ग्राम्य विकास संस्थान जो है ये रुद्रपुर में। चार एक दो तीन, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। देखिए, उत्तराखंड ग्राम्य विकास संस्थान जो है इसका पूरा नाम है उत्तराखंड पंचायती राज एवं ग्राम्य विकास संस्थान, इसका आप कर दिया गया है। तो ऑप्शन जो है सही है आपका ये है। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये प्रश्न आपको थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा लिखने की भाषा इसकी आपकी अलग हो गई है। देखिए, लखवाड़ मेला जौनसार भाबर का जो है लोकप्रिय मेला है, ये प्रश्न बिल्कुल सही है, ये ऑप्शन सही है। शनिगाड़ मेला को सनगाड़ मेला शायद ये लिखना चाहते, सनगाड़ मेला होगा, ये बागेश्वर के सनगाड़ में लगता है, लेकिन ये चैत्र नवरात्र में ना होके शारदीय नवरात्र में लगता है। तो ये सनगाड़ होगा, शनिगाड़ थोड़ा सी गलत लिख दिया। सनगाड़ आमतौर पर कहा जाता है। सेलकू उत्सव भागीरथी घाटी का प्रसिद्ध त्योहार है, ये भी बिल्कुल सही है। हरियाली पूरा उत्सव मुख्य रूप से विवाहित कन्याओं से संबंधित है, ये भी सही है। तो पहला, तीसरा और चौथा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य में पर्यटन उद्योग को अधिनियम अधिनियमित करने वाली संस्था जो है उत्तराखंड पर्यटन विकास परिषद यानी कि उत्तराखंड टूरिज्म डेवलपमेंट बोर्ड है, ये सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ये बजट से संबंधित है। वित्तीय वर्ष 22-23 में उत्तराखंड राज्य सरकार की प्राप्तियों के विवरण के संबंध में निम्नलिखित चित्र पर विचार करें और नीचे दिए गए विकल्पों में से सही सम्मिलित करें। तो सबसे ज़्यादा जो भारत उत्तराखंड में आय होती है वो केंद्र से सहायता या अनुदान में होती है, तो पहले का ए आंसर, दूसरा केवल एक ऑप्शन में है तो बी सही हो जाएगा। लेकिन मुझे इस प्रश्न में फिर भी डाउट है, अगर आपको भी है तो आप कमेंट करें। चलिए अगला जो है 84, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो ऋषि गंगा ऋषिकेश में गंगा से मिलती है तो वहाँ पर चंद्रभागा नदी मिलती है, डी इसका आंसर होना चाहिए। चलिए अगला प्रश्न, काफ़ी अच्छा प्रश्न है, घुमा के देना स्टार्ट कर दिया। देखिए अठारह सौ उनचालीस में कुमाऊं कमिश्नरी को दो जिलों में विभक्त किया गया, बिल्कुल सही है। लुसिंगटन उस समय कमिश्नर थे, मैंने कुमाऊं कमिश्नर वाले पार्ट में इसको बताया भी है। जी डब्ल्यू ट्रेल प्रथम बंदोबस्त में बंदोबस्त अधिकारी थे। देखिए प्रथम बंदोबस्त जो हुआ था एडवर्ड गार्डनर के टाइम पे हुआ था, लेकिन बुक्स में मैंने कहीं देखा नहीं कि जी डब्ल्यू ट्रेल जो है प्रथम बंदोबस्त अधिकारी थे। चलिए इसको हम पेंडिंग में रखते हैं। आठवें बंदोबस्त को पौ बंदोबस्त भी कहा जाता है। देखिए पौ बंदोबस्त जो था वो दसवां था, तो ये ऑप्शन तो गलत हो जाएगा।
ग्यारहवां बंदोबस्त इबटसन बंदोबस्त के नाम से लोकप्रिय हुआ, तो ये सही है। पहला और चौथा सही है, तो पहला और चौथे को सम्मिलित करते हुए जो ऑप्शन सही है वो सी है। तो जी डब्ल्यू ट्रेल प्रथम बंदोबस्त में बंदोबस्त अधिकारी थे जो दूसरे कुमाऊं कमिश्नर बने, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। गोठ, गोठ तो ये पशुपालन से संबंधित है, जिसमें पशुबाड़े को गोठ कहा जाता है कुमाऊं में। जनपद बागेश्वर निम्नलिखित जिलों से घिरा है, तो देखिए ये आपको मैप में देख दिखाते हैं हम, ये लोकेशन है, ये मैप है, इसका सही आंसर ये बागेश्वर है। बागेश्वर के बगल में आप देखेंगे ये बागेश्वर की लोकेशन, ये आपका पिथौरागढ़, ये चमोली। तो तीन जिले जो हैं चारों ओर से घेरे हुए हैं, पिथौरागढ़, अल्मोड़ा और चमोली बागेश्वर को। इसका ऑप्शन जो हो जाएगा बी हो जाएगा। आगे बढ़ें, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, अट्ठासीवां क्वेश्चन जो है थोड़ा जटिल है, इसको हम आपको पूरा बताएंगे क्या इसका आंसर होगा। देखिए, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। उत्तराखंड में पाए जाने वाला भरल व कस्तूरी मृग वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची एक में है। देखिए कस्तूरी मृग जो है शेड्यूल वन में है, बिल्कुल सही है, लेकिन भरल जो है शेड्यूल वन में कस्तूरी मृग है, बिल्कुल सही है, लेकिन भरल जो है शेड्यूल तीन और चार में है, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि भरल जो है शेड्यूल वन में नहीं है। धनेश जो है अनुसूची दो में है, धनेश को हॉर्नबिल कहा जाता है, तो ये अनुसूची दो में सम्मिलित नहीं है, ये अनुसूची एक में है, तो दोनों ही ऑप्शन गलत हैं। तो न तो एक न तो दो, डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखें, नीचे दो वक्तव्य दिए हैं। देखिए पहला और दूसरा कथन देखते हैं। आरंभिक कत्यूरी राजाओं की राजधानी अस्कोट थी, तो आरंभिक कत्यूरी राजाओं की राजधानी जो थी वो जोशीमठ थी, तो कथन ये गलत है। और अस्कोट की पहाड़ियों से गोमती नदी निकलकर काली नदी में मिल जा, मिल जाती है, तो गोमती नदी जो है वो बागेश्वर में मिलती है सरयू से, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा, तो दोनों गलत हो जाएंगे, डी इसका आंसर हो जाएगा। आगे देखें, उत्तराखंड राज्य में राज्य अवसंरचना एवं औद्योगिक विकास निगम यानी कि state infrastructure and industrial development corporation Uttarakhand limited यानी कि सिडकुल की स्थापना कब हुई थी? तो ये सन 2002 में हुई थी, जब उत्तराखंड की पहली सरकार निर्वाचित हुई थी। नारायण दत्त तिवारी जी उस समय मुख्यमंत्री थे, उस समय सिडकुल की स्थापना हुई थी। आगे जो है प्रश्न है, सामान्य बुद्धि परीक्षण के प्रश्न भी अच्छे खासे पूछे गए हैं। तो महिला का परिचय देते हुए पूछा गया है, तो इसका आंसर जो है बी है, बहन। और सीधे आंसर बताते हैं क्योंकि हल करने में आपका समय ज़्यादा लग जाएगा। इसके बाद है, इसका अगले का आंसर है गोविंद।
इसके बाद जो है वर्गों की संख्या से संबंधित प्रश्न है, तो इसको हम देख लेते हैं थोड़ा सी। इसमें कुल वर्ग जो है निकल के आ रहे हैं वो हैं ग्यारह। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक ये नौवां, ये दसवां और ये ग्यारहवां, इस प्रकार से ग्यारह वर्ग हो जाएंगे। 94 जो क्वेश्चन है इसका आंसर जो है इसमें जो अंक है वो आठ आठ ज़्यादा है, इसका जो आंसर आ रहा है आपका सी। वर्ष 2009 का कैलेंडर वर्ष 2015 के कैलेंडर के समान है। जल प्रतिबिंब में घड़ी का जो समय है उसको आप अगर 18:30 से घटा देंगे तो आपका जल प्रतिबिंब समय निकल जाएगा। तो इस हिसाब से इसका आंसर जो है ए आएगा। और कहीं पर अगर ये 30 से ज़्यादा है दूसरे में तो आप इसको 1790 से घटा सकते हैं। चलिए 97 का क्वेश्चन का आंसर है 6 किलोमीटर सी बी से कितना दूर है। 98 का जो आंसर आएगा वो आएगा बीस दशमलव दो पाँच, डेढ़ से गुणा करना है हर एक अंक को। और इसके बाद है इस आकृति का उत्तर होगा ए। और अंतिम प्रश्न जो है अंग्रेजी वर्णमाला का जो है, तो सभी वर्णों का योग अधिकतम है तो सभी को जोड़ना है आपको, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। तो मित्रों ये थी 100 प्रश्नों की सूची। आप बताएं कमेंट में कि कौन सा प्रश्न आपका उत्तर आपको गलत लगा या गलत हो सकता है, या आपके अंक कितने बनने हैं, और क्वेश्चन का लेवल इस बार uksssc ने किस प्रकार का किया था। अपनी राय जो है कमेंट में ज़रूर पोस्ट करें और प्लीज़ अनुरोध है लाइक ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब करें ताकि आप अपडेट्स को देख सकें। धन्यवाद, नमस्कार। और हमारे telegram चैनल से जुड़ने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जा सकते हैं।